भाजपा नेता और विधायक नीतेश राणे ने नासिक में एक सभा में मुस्लिम समाज को लेकर आपत्तिजनक विवादास्पद बयान दिया। इसके बाद दो पुलिस थानों में मामला भी दर्ज किया है। उनके पिता ने उनको हिदायत भी दी है, नसीहत भी दी है, लेकिन कहीं ना कहीं इससे नाराजगी न केवल विपक्ष में, न केवल मुस्लिम समाज में, बल्कि खुद bjp में भी है। भाजपा के अल्पसंख्यक समाज के नेता इससे नाराज हैं और उन्होंने आपत्ति अपने वरिष्ठ नेताओं से दर्ज कराई है। हमारे साथ हाज़ी अराफात शैख़ है, जो कि भाजपा के माइनॉरिटी सेल के नेता हैं। सर, किस तरह से देखते हैं जिस प्रकार का आपत्तिजनक एक विवादित बयान नीतेश राणे ने दिया और एक धमकी के अंदाज में दिया उन्होंने, और यहाँ तक कि कहा कि मराठी नहीं समझ में आती तो मैं हिंदी में ये बात कहता हूँ।
देखिए कैसा है, पिछले कई महीनों से नीतेश राणे सस्ती राजनीति करने के लिए भगवा कलर का कपड़ा पहनने से कोई हिंदू लीडर नहीं हो सकता। महाराष्ट्र के हिंदू समझना पड़ेगा, हिंदुत्व को समझना पड़ेगा। वो कौन सा हिंदुत्व पढ़ाने जा रहे हैं, कौन सा हिंदुत्व हमारे बच्चों को, हमारी पीढ़ी को समझाने जा रहे हैं, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मैंने कहा कि आप इनको श्री राम का हिंदुत्व पढ़ाओ, इनको बाबा साहब अंबेडकर जी का हिंदुत्व पढ़ाओ, इनको छत्रपति शिवाजी महाराज का हिंदुत्व सुनाओ पढ़ाओ, इनको माननीय बाला साहब ठाकरे का हिंदुत्व पढ़ाओ। ये जिस तरीके की बातें कर रहे हैं, कई दिनों से अल्पसंख्यक के ऊपर बोल ही रहे थे, मैं सुन रहा था, लेकिन अब तो हद कर दी, हमारे पैगंबर के बारे में बोलना शुरू कर दिए। पैगंबर के बारे में गुस्ताखी सही नहीं जाएगी। एक, मैं भी एक मुस्लिम पदाधिकारी हूँ, ऑल इंडिया सूफी बोर्ड पीर आदिल का मैं अध्यक्ष हूँ, हजारों पीरों का अध्यक्ष हूँ, मैं खटिक समाज का, कुरैशी बिरादरी का 30 लाख कुरैशियों का अध्यक्ष हूँ, ट्रांसपोर्ट विंग का अध्यक्ष हूँ, मुस्लिम समाज से जुड़ा हूँ, हजारों लाखों मुसलमान भारतीय जनता पार्टी में मैं जोड़ रहा हूँ। अभी मैं मस्जिद में जब जाता हूँ तो लोग मुझे नमाज के वक्त देखते कि इस हाजी अराफात शेख bjp का नेता आ रहा है, इसके पीछे नीतेश राणे तो नहीं आ रहा है। इस तरीके की लोग हमारे देखने का लोगों का रवैया बदल गया। पार्टी बोलती मुसलमानों को जोड़ना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर कहते सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास जोड़ो। प्राइम मिनिस्टर एक तरफ कहते हैं कि एक हाथ में मुस्लिम बच्चे के अंदर लैपटॉप और दूसरे हाथ में कुरान होना चाहिए, और ये कहता है कि मस्जिद जब दिखती तो इस तरीके से गोली मार देंगे भाषा करता है, मस्जिद में घुस घुस के चुन चुन के मारेंगे भाषा करता है, गाली गलौज देता है स्टेज के ऊपर, हिंदी में समझाने की कोशिश करा मैं मराठी में नहीं, और गाली देता है। अब ये सब गाली देने का, ये गाली सुनने के लिए आए। हाजी अराफात शेख एसेट है, लायबिलिटी नहीं है। लाखों लोगों को जोड़ रहा हूं, लाखों लोगों का नेतृत्व कर रहा हूं। मेरी पिछले कई साल की नीतेश राणे को बोलना है कि हाजी अराफात शेख भारतीय विद्यार्थी सेना के से लेके आज तक की क्या भूमिका देख ले। तू गली का गुंडा होगा, तेरे कोकण के अंदर तेरी दादागिरी चलती होगी, ये महाराष्ट्र है। मैं देहू आळंदी का भूमिपुत्र हूं, यहाँ का संतों के भूमि में हम पलने वाले लोग हैं। ये सारी चीजें हम सहने वाले नहीं है। जिस तरीके से भाषा कर रहा है, ठीक है मैं भी bjp में हूं, तू अपनी ढाई डेढ़ मीटर का कपड़ा पहन के, भगवा कपड़ा पहनने के बाद तू हिंदू का, तू अपने आप को बाला साहब ठाकरे मत समझ। ये सब बात कर, तू कहता कि मैं घुस के मारूंगा, मैं उसको खुला आह्वान करता हूं, सुबह बोले सुबह, शाम बोले शाम, हाजी अराफात शेख कुर्ला में तुझे खड़ा मिलेगा। कब आएगा? फजर की नमाज में आएगा, जोहर में आएगा, असर में आएगा, मगरिब में आएगा, ईशा में कब आएगा?
आ, तेरा हम स्वागत करेंगे।
कैसे करेंगे स्वागत?
मुस्लिम समाज किस तरह की तरबियत क्या है हमारी? आज तक कभी किसी ने, किसी मुस्लिम मौलाना ने आपने सुना कभी हिंदुस्तान के अंदर किसी पीर ने कहा कि श्री राम जी की शादी कब हुई थी, सीता जी की उम्र कितनी थी? कभी हमारे धर्म में सिखाया नहीं जाता। हमारे धर्म में यह सिखाया जाता है कि दू-, दूसरों के धर्मों की रिस्पेक्ट करो, दूसरों के खुदाओं की इज्जत करो, नहीं तो वो भी तुम्हारे खुदाओं की बुराई करेंगे। हमारे धर्म के कभी कोई धर्म गुरु कोई उल्टी बात नहीं करता है। तो जब हमारे धर्म में सिखाया जाता तो हमको दिखाएंगे कि मस्जिद में तेरे को क्या मिलेगा, फूल मिलेगा या गुलाब मिलेगा या कान के नीचे झापड़ मिलेंगे, ये हमारे वहां नहीं दिखाया जाता। तू इस कर, ये करके हिंदू कल्चर को खराब करने की कोशिश कर रहा है, महाराष्ट्र की संस्कृति को खराब करने की कोशिश कर रहा है। मैं सत्यनारायण की पूजा में मेरे दोस्तों के यहाँ जाता हूं, कभी मुझे ऐसा नहीं लगता। वो मेरे बकरीद में आते, मुझे उनको कभी ऐसा लगता नहीं कि मुसलमान क्या है। मैं गणपति में जाता हूं, वो मेरे वहां, अ, रमजान में रोजा खोलने आते हैं, हमको कभी आज तक 25 साल में नहीं लगा। कई हजारों मेरे हिंदू दोस्त थे, कभी हमको ऐसा नहीं लगा कि हिंदू और मुसलमान, मैं उनके घर जाता हूं या वो मेरे घर आते, तो कभी हमको ऐसा नहीं लगा। लेकिन ये जिस तरीके से कौन से बीज बोने की कोशिश कर रहे हैं और क्या साबित करना चाह रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर, राजनीति विकास की होनी चाहिए, डेवलपमेंट की होनी चाहिए, सबको साथ में लेके चलने वाली चाहिए। महाराष्ट्र अगर बढ़ेगा तो सब, सब साथ में बढ़ेंगे, सभी धर्मों को लेके, लेके चलना चाहिए। पिछले कुछ महीने पहले उन्होंने कहा कि मुसलमानों को आरक्षण देना नहीं चाहिए, कितना देना है इनको देते रहो, बोले आएंगे तो रास्ते पे अगर आजाद मैदान पे अगर ये मोर्चा निकालेंगे तो काट देंगे, पीट देंगे। अरे भाई क्यों काट देंगे, पीट देंगे?
हाजी भाई एक बात बताएं, ये पहली बार तो ऐसा कोई आपत्तिजनक बयान दिया नहीं, आप खुद कह रहे हैं कि लंबे समय से आप सुन रहे हैं, किसका सह प्राप्त है, किसके सह पे बार-बार ऐसे बयान दिए जा रहे हैं?
अब ये उनको ही पता है कि किसका श्रेय पे बात करें और जिसका श्रेय है उनको समझना चाहिए। ये सस्ती राजनीति करने के लिए, घटिया राजनीति करने के लिए ये अपने आप को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे तो यकीन है कि मेरे पार्टी के वरिष्ठ नेता, मैंने तो आज तक देवेंद्र जी को इस तरीके की भाषा करते नहीं देखा, मैंने कभी, अ, आशीष शेलार को ऐसे भाषा करते हुए नहीं देखा, मैंने पार्टी के कोई लीडर को भाषा करते नहीं देखा। परसों के दिन, आ, प्रवीण दरेकर ने अल्पसंख्यक की मीटिंग लगाई और उस मीटिंग में कहा कि मुस्लिम समाज को क्या चाहिए, हम बात करते हैं, उनके पास जाना चाहिए, संवाद करना चाहिए, मुस्लिम महिलाओं को संवाद के, पूरी हिंदुस्तान की जब 3 तलाक का मुद्दा है तो पूरे हिंदुस्तान की,
तो क्यों पार्टी से रोका नहीं जा रहा अगर ऐसा बयान बार-बार दे रहे हैं तो?
तो ये एक्शन का रिएक्शन हुआ। अब पार्टी को समझ में आना चाहिए कि ऐसे लोगों को रोको जिसके वजह से पार्टी डैमेज हो रही है। हम स्टेट और देश के अंदर जब बातें करते हो, ये बात पूरे देश और दुनिया तक जाती है। सोशल मीडिया इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, तो लोग हमको बाहर के लोग पूछते हैं कि तुम, तुम ऐसी पार्टी में रहते हो और लोग तुमको गालियां दे रहे हैं, आज सम-, ज-, न-, न-, रास्ते में जा नहीं सकते, न मस्जिद में नमाज पढ़ने जा नहीं सकते। ये सारी चीज कब हुई? जब तुमने इस तरीके की भाषा की। आप मुझे बताओ, आपके चैनल के माध्यम से मैं पूछता हूं कि मैं मुस्लिम प-, प-, पदाधिकारी हूं, भारतीय जनता पार्टी में मैंने क्या करना चाहिए और मैंने समाज के बाद क्या बात करी है। जो हमारी बहन बेटी जाती है तो उसको ऐसा इशारा करते हैं, रैली में, मस्जिद जाती तो ये करते ठोक देगा, इस तरीके का इशारा करती है। यह है मराठी कल्चर, ये इनके बाप ने सिखाया। इनको अगले मंत्रिमंडल में मंत्री बनना है या इनके बाप को दिल्ली में मंत्री बनना है तो ये इस तरीके से मुसलमानों को टारगेट करेंगे, ऐसा नहीं होता।
तो कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है इनके ऊपर?
बिल्कुल होना चाहिए। मैंने पत्र लिखा हूं देवेंद्र जी को, हंड्रेड परसेंट कार्रवाई करो, नहीं तो इस तरीके का एक्शन को रिएक्शन होगा और हाजी अराफात ऐसा बोलता रहेगा।
सरकार आपकी, गृह विभाग आपके पास, गृह विभाग के मंत्री देवेंद्र फडणवीस आपके नेता, क्या रोक रहा है आपको कार्रवाई करने पर?
नहीं, बिल्कुल मैंने देवेंद्र जी से बिल्कुल चिट्ठी भी लिखा हूं, साफ सुथरे अल्फाजों में चिट्ठी लिखा हूं कि इसको रोको, इसकी भाषा रोको। जिस तरीके से बोल रहा है कि हम कुछ भी करेंगे, कोई डर नहीं है, कुछ भी हो सकता है, सरकार हमारी है, मुख्यमंत्री हमारा है। मैं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी से पूछना चाहूंगा, मैं देवेंद्र फडणवीस जी से पूछना चाहूंगा, जिस तरीके की भाषा ये कर रहे हैं और आप लोगों का नाम उल्लेख करके कर रहे हैं कि हमारा कुछ नहीं होगा, और इस तरीके से मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, मस्जिदों को टारगेट किया जा रहा है, हमारी बेटियों को टारगेट किया जा रहा है, मस्जिदों के ऊपर इस तरीके का इशारा किया जाता है। एक हैदराबाद की जो तीर चलाने वाली महिला जिस तरीके से उसकी एक्टिंग कर रहे हैं, अरे मर्दों की एक्टिंग कर लो भाई, औरतों की एक्टिंग कहां से कर रहे? हम मंत्रालय में जाते थे, विधान भवन में जाते तो पत्रकार बोलते थे कि देखो देखो देखो, जब नीतेश राणे जाते तो तीसरी चौथी का बच्चा आ गया। तो आज वाकई में मुझे लगा ये तीसरी चौथी का बच्चा है, छोटी बुल्ली का बच्चा है, बटला डेनी, इसके बाद पूरा महाराष्ट्र उसको छोटी बुल्ली का बच्चा और बटला डेनी करके बुलाएगा, ये इसमें कोई शंका नहीं। और कितना दिमाग है कितना बद दिमाग है ये समझ में आ रहा है। मैं उससे फिर कहूंगा, अगर तेरे पिछवाड़े में दम है भाई, तू कुरला आ जा, सुबह बोले सुबह, शाम बोले शाम, हाजी अराफात शेख यहाँ पे तुझको जरूर मस्जिद के बाहर जरूर मिलेगा।
एक मेरा आखिरी सवाल, आप भाजपा के नेता भी हैं, दो महीने बाद विधानसभा चुनाव होने हैं, जब आप जनता के बीच जाते हैं, मुस्लिम समाज के बीच जाते हैं और इस प्रकार से जब आपके पार्टी में ऐसे बयान आते हैं, आप लोगों को किस प्रकार की दिक्कतें होती हैं?
आज मैं मेरे जनता के सामने जब जाऊंगा तो मैं बोल के जा रहा हूं, जनता को पता है, कौम को पता है कि हाजी अराफात शेख जब कौम की बात है तो कौम के साथ हमेशा खड़ा रहा। गलत बात का कभी समर्थन नहीं करूंगा, गलत चीजों का कभी समर्थन नहीं करूंगा, गलत चीजों के साथ में जाऊंगा नहीं। पिछले कई साल से मैं आंदोलन वाला लीडर हूं, संघर्ष वाला लीडर हूं। अगर इस टॉपिक के ऊपर इसको नहीं दबाया गया तो इसी तरीके से सवाल का जवाब आता रहेगा। ये पार्टी ने डिसाइड करना चाहिए कि उनको चुप बिठाना है या हाजी अराफात को चुप बिठाना है। अगर मैं गलत हूं तो जरूर मैं बात मेरी पार्टी की सुनूंगा, लेकिन अगर वो गलत है तो पार्टी ने उसको बताना चाहिए और बोलना चाहिए कि इस तरीके से भाषा बोलने की होती है। राजनीति के अंदर अपनी लोग रोटी वोटी सेकते, अब उनको चाहिए राजनीति में पब्लिसिटी करना, उनको लगता कि मैं हिंदुओं को फेवर में बात करूंगा, मैं हिंदुओं का ओवैसी बन जाऊंगा, तो लगता है खुद कहते कि मैं हिंदुओं का गब्बर हूं। अरे गब्बर नहीं हो आप, गोबर हो। तो गोबर ने गोबर जैसा रहना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं, कितनी बार कहा कि आप गू हो, अरे गू भी बना तो गू में क्वालिटी होती है। आप गाय का गू बन जाओ, कभी कम से कम लिपने के तो काम में आएंगे आंगन में, लेकिन आप कुत्ते का गू क्यों बन रहे हो?
ये सब बात करके किसी का मन दुखाना, ये किसी की आत्मा को तकलीफ पहुंचाना, किसी बच्चियों को, लेडीज को ऐसा हाथ दिखाना, ये ऐसा कल्चर नहीं है हमारे महाराष्ट्र का। हमारे महाराष्ट्र में कोई ऐसा लीडर मैंने नहीं देखा मेरे जीवन से लेकर आज तक के कोई बच्ची जा रही है बुरखे वाली और कोई उसको ऐसा हाथ दिखा रहा है, ये हमारे महाराष्ट्र का कल्चर नहीं है। ये देवेंद्र जी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, भारतीय जनता पार्टी भी बर्दाश्त नहीं करेगी। आज हम जब बात करते मुख्यमंत्री जी योजना ला रहे, सबके लिए लाए ना, और योजना ला रहे और यहाँ योजना में बुरखे वाली औरतें जा रही है और बुरखे और तू चिढ़ रहा है कि इनको क्यों देने का, देखो तकलीफ हो रही है। मुख्यमंत्री दे रहे हैं, अजित पवार दे रहे हैं और देवेंद्र जी बोल रहे हैं कि भाई लाड़की बहन बोल रहे हैं और ये लाड़की बहन को इस तरीके के हाथ दिखाएगा और हमने बर्दाश्त करना चाहिए। ये कहाँ का इंसाफ है और ये कहाँ की राजनीति है? ये नहीं होना चाहिए, उसको सुधरना चाहिए। अगर वो नहीं सुधरा तो इसका पत्रिका सवाल का जवाब हमेशा हाजी अराफात उस तरीके से उस अंदाज में देगा।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। हाज़ी अराफात शैख़, जिनका कहना है कि उन्होंने अपनी बात पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को बता दी है और रही बात नीतेश राणे की, तो उन्हें खुला चैलेंज है, सुबह से शाम किसी भी वक्त कुर्ला आए तो उनका स्वागत करने के लिए तैयार है। कैमरामैन आसिफ खान के साथ Mrityunjay Singh, ABP news, Mumbai.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.